भगवत गीता की एक बहुत बड़ी बात समझाने वाला हूं, ध्यान से सुनना। भगवत गीता की शुरुआत कहां से होती है? धृतराष्ट्र उवाच, धृतराष्ट्र अंधा था। पतंजलि योगा सूत्र की शुरुआत कहां से होती है? अथ योग अनुशासनम, जिसका मतलब ये होता है कि अगर आप अपने जीवन में अभी जो कुछ भी एक्सपीरियंस कर रहे हैं मोह माया के अंदर, उसमें मजा नहीं आ रहा है, अब इस मोमेंट पे योग, यानी कि जीवन में आप कहीं पर भी है, किसी भी स्थिति में है, वो जो आप एक्सपीरियंस कर रहे हैं इस दुनिया में मजा नहीं आ रहा, अथ योग। और फिर पतंजलि योगा सूत्र की शुरुआत होती है जहां योग को समझाया जाता है। और यही चीज भगवत गीता के अंदर है। अंधे इंसान से शुरू होती है, मोक्ष तक ले जाती है और बीच में चार योग को समझाया जाता है, भक्ति योग, कर्म योग, क्रिया योग और ज्ञान योग। योग का मतलब एक्सरसाइज करना नहीं, योग का मतलब आपका आपके साथ यूनाइट हो जाना। और आ चुका है इंटरनेशनल डे ऑफ योगा, इससे बेहतर क्या होगा? अथ योग, this moment start the yoga right now. नमस्कार।